नमस्कार दोस्तों, मैं पवन, मेरे चैनल Techy Pawan में आप सबका स्वागत करता हूं। मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा शास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एनसीएफ 2005 और जितने भी शिक्षण से संबंधित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे। आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं व्यक्तित्व मापन विधियां, जिसमें पहली ए विधि हम पढ़ेंगे प्रक्षेपी विधि, और उस प्रक्षेपी विधि का पहला प्रकार प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण विधि हम पढ़ेंगे TAT. व्यक्तित्व मापन विधियां ये दो प्रकार की होती हैं, प्रक्षेपी विधि और अप्रक्षेपी विधि। प्रक्षेपी विधि में ये सारे छह प्रकार आते हैं, जबकि अप्रक्षेपी विधि में पहले में आत्मनिष्ठ आता है और दूसरे में वस्तुनिष्ठ विधियां आती हैं। अब हम इनको एक एक करके एक एक वीडियो में देखेंगे कि, कि क्या है ये प्रकार। व्यक्तित्व मापन की पहली ए विधि प्रक्षेपण विधियां। प्रक्षेपी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग सिगमंड फ्रायड ने अठारह सौ उनचास में किया था। प्रक्षेपण का अर्थ होता है अपनी बातों, विचारों, भावनाओं आदि को स्वयं न बताकर किसी अन्य उद्दीपक या पदार्थ के माध्यम से अभिव्यक्त करना, उसी को प्रक्षेपण कहते हैं। खुद नहीं बताएगा, किसी उद्दीपक या पदार्थ को द्वारा वो बताता है उसके माध्यम से। प्रक्षेपण विधियों के माध्यम से अचेतन मन का अध्ययन किया जाता है। प्रक्षेपी विधि व्यक्तित्व मापन की सबसे श्रेष्ठ विधि मानी जाती है। अब इसका प्रकार देखते हैं। पहला प्रकार है इसका प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण TAT, T A T TAT. इसका अन्य नाम है कथा प्रसंग परीक्षण, कथानक संप्रत्यय लक्षण परीक्षण। इसके प्रतिपादक हैं मॉर्गन और मुर्रे। उन्नीस सौ पैंतीस में ये विचार दिया गया। कुल कार्ड इसमें तीस प्लस वन बराबर इकतीस होते हैं। पुरुष स्त्री, पुरुष स्त्री तथा पुरुष व स्त्री दोनों होते हैं इसमें। चित्रों से संबंधित कार्ड तीस है इसमें और खाली कार्ड एक होता है। इस परीक्षण में दस कार्ड पुरुष चित्र वाले होते हैं, दस कार्ड स्त्री चित्र वाले तथा शेष दस कार्ड पर स्त्री और पुरुष दोनों से संबंधित चित्र होते हैं। बालक को कम से कम बीस चित्र वाले कार्ड दिखाकर प्रत्येक कार्ड के चित्र के आधार पर कहानी लिखने के लिए कहा जाता है और उन कहानियों के आधार पर बालक के व्यक्तित्व की पहचान की जाती है। कहने का मतलब बच्चे को ये कार्ड दे देंगे अलग-अलग चित्र वाले और बोलेंगे इस पे लिख के दिखाओ, फिर वो अपनी क्रिएटिविटी दिखाकर उनकी कहानियाँ लिखेगा और उन कहानियों को पढ़कर उस बच्चे के व्यक्तित्व के बारे में पता लगाया जा सकता है। यह परीक्षण व्यक्तिगत भी हो सकता है और सामूहिक भी हो सकता है तथा चौदह वर्ष से अधिक आयु वाले लोगों के लिए विशेष उपयोगी है। ये TAT परीक्षण का भारतीयकरण किसने किया है? उमा चौधरी जी ने किया है।